ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 जुलाई से 15 अगस्त याने कि इन 20 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फलक के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए 27 जुलाई से 15 अगस्त याने कि इन 20 दिनों के समय किस प्रकार रहने वाला है जो दोस्तो ग्रहनक्शत्रों के इसाब से इस समय आपको किन-किन चीज़ों से फायदा होगा किन-किन चीज़ों से साफधन रहना होगा शाथ शाथ इन 20 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वेपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर और सटीक जानकर इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाले हैं या दोस्तों वैसे तो बता दे, इन दिनों गुरू पुष्प अमरत योग बना हैं, जिसमें कि आपको पाँच बड़ी गुड नियूज में मिलने वाली हैं तो दोस्तों कौन सी पाँच बड़ी गुड नियूज हैं, बड़ी खुसकबरिया हैं, इस वीडियो के माध्यम से संपूर्ण शटीक रासिफल 27 जुलाई से 15 अगस्त, यानि कि इन 20 दिनों का इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे तो समय निकाल कर शुरू से अंतर तक पूरा वीडियो देखना, बहुत तो फैदेबंद वीडियो हैं, बीच-बीच में से वीडियो देखो तो कोई लाब आपको नहीं मिलेगा, संपूर्ण शटीक रासिफल जानना है तो पूरा वीडियो देखना, या दोस्तों वीडिय का शुरू करें, सबसे पहले को आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, बगवान विष्णू जी के सच्च्च बख्त वीडियो को लाइक करें सबसे पहले, और सच्चे दिल से कमेंट स्पोक्स में जैस रेर विश्णो अमस्च चलिके हैं, जिससे बगवान विश्णू जी के आपके और आपके परिवार के उपर सर्व सर्वदा बनी रहें तो चलिए बात करते हैं किस प्रका रहेगा आपकी राशी वालों के लिए 27 जुलाई से 15 अगस्त याने किन 20 दिनों का यह महत्पपोन समय दोस्तों यह समय भग्य आपके पक्ष में हैं कोई राजनितिक उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है जिससे समाज में आपका रुतुबा बढ़ेगा साथ ही आये में भी व्रद्धी होगी सगे संबंदियों का सयोग भी आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा साथ साथ यह समय कोई नजदी की महतपपूर यत्रा संपन हो सकती है तथा मनोरंजन संबंदी भी कुछ योजनाइं बनेंगी जिससे मन आपका बहुती प्रफुलित रहेगा अगर प्रॉपर्टी खरीदिने संबंदित कोई योजना बन रही है तो पहले उसका वास्तु आदी द्वारा परिक्षण आप अवश्य करवाले जदोस्तू साथ साथ अगर आप कुछ समय से इस्थान परिवर्तन की योजना बना रहे हैं या किसी प्रॉपर्टी चर संबंदित कार्य करने से पहले उस पर दोबारा विचार विमर्स अवश्य कर लें आपको इस समय अवश्य ही सफलत अप्राप्त होगी संतान की तरफ से भी कोई सुब समाचार मिलने से इस समय घर में खुशनुबा माहुल रहेगा दोस्तों साति सात यह समय आप अपने व्यक्तिकत मामलों को किसी के समक्स शेयर ना करें गुप्त रूप से कार्य करने पर आपको अवश्य ही सफलत अप्राप्त होगी दोस्तो साथ साथ यह हढ़ा वह समय होगा जब कहीं से आपको कोई सुब समाचार भी प्राप्त हो सकता है बड़े बुजर्गों का अशिरवाद आपके लिए तरक्की के नए मार्ग खोलेगा जा दोस्तों साति सात यह समय परिष्टितियां आपके पक्स में हैं जिस काम के ना होने का आपको डर लग रहा था वे अब बड़ी आसानी से और आपके मनों अनुकूल तरीके से हल हो जाएगा नवीन वस्तर आबूशन जैसी चीजे खरीदने की भी अब योजनाई बनेंगी दोस्तों साति सात यह समय अगर आप घर में कोई सुधार संबंदित योजनाई बना रहे हैं तो ग्रह अस्तितियां बता रही हैं कि वास्तों संबंदित नियमों का पालन करना आपके लिए ला साति सात यह समय कभी कभी जादा सोचने की वज़े से तनाव आ सकता है आपकी कारे छमता को भी प्रभावित कर सकता है और कुछ महत प्रमून कारे भी हाथ से निकल सकते हैं इस बात का ध्यान रखें सात ही अपने भाईयों के साथ संबंद मधूर बना कर रखें घर की मरमत और रख रखाव संबंदित कारों में खर्चा बहुत जादा बढ़ सकता है जिससे आपका बजट गणबढ़ा भी जाएगा इसलिए सावधान रहें क्योंकि इस चिंता का असर आपके सुकून और नीन पर भी बढ़ सकता है दोस्तों साति सात इस बात का भी आपको ध्यान रखने की आवश सकता है कि आपके रुत्बे का कोई नाजाद फायदा भी उठा सकता है जिसकी वज़े से आपकी मानहानी भी हो सकती है आपकी छबी को भी काफी नुकसान पहुंच सकता है छबी को आप साफ सुत्रा बना कर रखें यह आपके लिए बहुती अच्छा रहे करने की आवश सकता है अन्य था वाद विवाद खड़ा हो सकता है साथ ही पुलिस थाने वगहरा के भी चक्कर लग सकते हैं किसी बहरी व्यक्ति की बातों में ना आकर अपने निर्णे को ही आप सर्वो परी रखें दोस्तों साथी साथ किसी संबंदी रिष्टेदार से किस इसी प्रकार की कहस सुनी हो सकती है आपकी कोई जिद आपसे संबंदों को खराब कर सकती है अथे अपने वैवार में लचीलापन रखें साथ ही अपने घर्चों को भी शययमित रखें दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान रखने के आवश्यक्ता है कि कोई भी काम करने से पहले सब पहलू ओपर सोच विचार करके योजना बनाएं बाद में उसे आप पून करें इससे आपको अवश्य ही लाब होगा और आपके लिए ऐसा करना हितकारी रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ के की जाए तो यह समय आप अपने कारे में जीवन साती की सला लेना आपके लिए लावदायक रहेगा इससे आपसी संबंदों में मधुर्त आएगी साथ ही प्रेम संबंदों में भी प्रगड़ता बढ़ेगी संतान के केरियर संबंद से इस समय घर में खुशनुमा माहूल वनेगा पती पतनी अपने बच्चे की इस उपलब्दी से अपनी परवरिस पर गर्व करेंगे साथ साथ यह समय आपकी उपलब्दियों की वज़े से परिवार में लोग बहुती खुशी महसूस करेंगे आपकी प्रसंसा वे आदर भ लगाव आपसी संबंदों में और अधिक मजबूती लाएगा दोस्तों साथ साथ यह समय पती पतनी के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतबेद हो सकता है परन्तु जल्द ही सब कुछ अच्छा हो जाएगा दूसरों से जादा उमीद रखने की बजाए अपने लाए में सभी कर्मचारियों की गति विदियो पर नजर रखना आपके लिए अति आवशक है ध्यान रखें कि सब के साथ संबंद उचित वे दोस्ताना बने रहे जादा टोकाटाकी की वज़े से श्टाफ परिशानी महसूस कर सकता है दोस्तों साथ साथ यह समय नोकरी पे ऐसा लोगों को अपना लक्षे पूरा करने पर कोई प्रोमोशन भी मिल सकता है वेवसाइक इस तल पर भी सभी प्रकार के काम सोचारों रूप से चलते रहेंगे योजनाओं को हर किसी के समक्ष आप जाहिर ना होने दें अर्थात उसे गुपत ही रखें अन्नता कोई इसक प्रतिस प्रदा में आपको जीत हांसिल होगी इसलिए मेहनत से आप ना घबराए नो करी में टारगेट हांसिल होने से बौस वे उच अधिकारी आप से प्रसन रहेंगे दोस्तो साथ साथ बैवसाय संबंदी जो योजनाय बनाई हैं वे आपके लिए फायदेबंद साबित होगी सभी काम इस समय सुचारों रूप से होते जाएंगे नोकरी पेशा व्यक्तियों को कोई उपलब्दी मिलने के भी अब अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो साथ साथ यह समय नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार को अत्यादिक ध्यान पूर्व करें क्योंकि कोई गल्ती की वज़े से अधिकारी वर्ग आपसे नाराज भी हो सकते हैं परंतु व्यवसाई की गतिविदियां सुचार रूप से चलती रहेंगी मसीनरी आदी से जुड़े व्यवसाई लाबदायक इस्तिती में रहेंगे कोई सुब व्य महत्पपून यात्राइमी यह समय संपन हो सकती हैं जो आपके लिए बहुती फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो बात अगर आपके स्वास्तिकी की जाए तो यह समय गले में दर्द वे खासी जुखाम जैसी इस्तितियां रह सकती हैं लापरवाही आप बिलकुल ना करें तुरंत इसका इलाज लें दोस्तो साथिसाथ यह समय वायू विकार और जोडों के दर्द संबंदी उत्पन हो सकती हैं बादी वाली तथा तली हुई चीजों का सेवन आपको करने से बचना होगा वर्तमान परस्तितियों की वज़े से अपना ध्यान आप अवश्य रखें दोस्तो साथिसाथ यह समय गर्दन और पीट से संबंदित दर्द परिसान कर सकता है योगा तथा व